आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं हूं आपके साथ एलेक्स। हमारे पास आपके लिए बहुत सारी खबरें हैं, बहुत सारे अपडेट हैं। इस मैसेज को पूरा सुनें, इसे सभी चैट में शेयर करें। अल्टिमा और स्मार्ट को आपके समर्थन की आवश्यकता है। पूरे इंटरनेट पर, कॉइन मार्केट कैप पर पॉजिटिव कमेंट्स करें, हर उस जगह पर जहां आप कर सकते हैं। सभी को इसके बारे में सिफारिश करें, सभी को ट्रेन करें, जादुई बटन दिखाएं। एक असाधारण भविष्य आपका और मेरा इंतजार कर रहा है। स्मार्ट और अल्टिमा दोनों विकास के एक नए स्तर की ओर बढ़ रहे हैं। अभी पूरे बिजनेस मॉडल को रीऑर्गेनाइज किया जाएगा। सभी उपकरण जो अभी हमारे इकोसिस्टम से मार्केट में प्रवेश कर रहे हैं, कम्युनिटी को बढ़ाने के लिए, कीमतें बढ़ाने के लिए बनाए गए हैं। पिछले साल में हमने जो अनुभव एकत्र किया है, रिसोर्स, कम्युनिटी, इन सभी में विशाल सुधार किए जाएंगे। कल हमने स्टेकिंग तकनीक लॉन्च की। हमने इस पर लंबे समय तक काम किया क्योंकि हमारे इकोसिस्टम के लिए केवल स्टेकिंग शुरू करना ही पर्याप्त नहीं था। इसके पीछे एक पूरा बिजनेस मॉडल है और हमें इसे बहुत गंभीरता से लेने की जरूरत है, क्योंकि स्टेकिंग टेक्नोलॉजी खुद स्मार्ट के बारे में है। भविष्य में इसकी बहुत ज्यादा कार्यक्षमता अपेक्षित है। अभी स्टेकिंग का पहला स्टेज है, दो और होंगे। स्टेकिंग का पहला स्टेज स्मार्ट फ्रीजिंग और डीफ्रॉस्टिंग है। फ्रीजिंग और डीफ्रॉस्टिंग चौदह दिनों के लिए होती है। स्टेकिंग आपको पूल से लगभग मुफ्त में पुरस्कार लेने का अवसर देती है। यह बहुत अच्छा है जब आपको स्मार्ट बर्न करने की आवश्यकता नहीं है। इसे फ्रीज में पड़े रहने दें। स्टेकिंग अभी स्मार्ट को बेहद आकर्षक बनाएगी क्योंकि लोग चाहेंगे कि यह स्मार्ट फ्रीज हो जाए और इसे फ्रीज अवस्था में अपने वॉलेट में रखें और विकास की प्रतीक्षा करें। स्टेकिंग का दूसरा स्टेज तब शुरू होगा जब स्मार्ट पर स्टेकिंग जोड़ी जाएगी। अभी पहले स्टेज में आप केवल एनर्जी और बैंडविड्थ प्राप्त कर सकते हैं, स्मार्ट नहीं। यह स्टेकिंग का अगला स्टेज होगा। हमारे प्रोजेक्ट की शुरुआत में हमने यह सुनिश्चित किया कि हर किसी के पास टोकन हो। अभी डेफिसिट को बढ़ाने की रणनीति पर काम चल रहा है। इससे ज्यादा शानदार उपहार और कुछ नहीं हो सकता। हम एक वास्तविक अर्थव्यवस्था की ओर बढ़ रहे हैं क्योंकि जो टोकन मार्केट के लिए नहीं बने हैं, जैसे दीवारों के टोकन, वे हमेशा कीमत पर नकारात्मक प्रभाव डालेंगे। हमने इस झटके को स्वीकार किया, हमने इस चुनौती को इस लक्ष्य के साथ स्वीकार किया कि हमारी कम्युनिटी में ज्यादातर लोगों के पास अल्टिमा या स्प्लिट से कोई एक पोर्टफोलियो होगा। यह भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि जब लोग पहली बार हमारे पास आते हैं तो शुरू में उनके पास बहुत कम या बिल्कुल भी संसाधन नहीं होते हैं और हर कोई जिसने अभी कम से कम सिक्स महीने तक हमारे साथ एक्टिवली काम किया है, उसके पास बेहतरीन संसाधन हैं। अभी लोग साढ़े तीन हजार की कीमत पर टोकन बेच रहे हैं। अभी हर कोई जो टोकन निकालेगा पछताएगा क्योंकि जब कीमत दस हजार तक पहुंच जाएगी तो पर्याप्त टोकन नहीं होंगे और जब वे बीस हजार की कीमत देखेंगे तो उन्हें पछतावा होने लगेगा कि उन्होंने तीन में बेच दिया। हम भविष्य बना रहे हैं, यह सबसे महत्वपूर्ण है और आपको बस अपने लिए निर्णय लेना है, क्या आप हमारे साथ यह भविष्य बनाना चाहते हैं या नहीं।
हम किसी को मजबूर नहीं कर रहे हैं, हम बस अपने लक्ष्य की ओर जा रहे हैं, चाहे कुछ भी हो। और यह अल्टिमा के लिए एक लाख डॉलर्स और स्मार्ट के लिए न्यूनतम दस सेंट है और हम इसके लिए सब कुछ करेंगे। अभी यह स्टेकिंग है, फिर गोल्ड और ग्रीन पूल का आपस में मिलना, गोल्ड के बदले ग्रीन स्प्लिट का आदान प्रदान करने का अवसर मिलेगा। हम स्मार्ट या विन टोकन के लिए खरीदी गई हर चीज के लिए इनाम नहीं दे पाएंगे, इसलिए फैसला अल्टिमा के माध्यम से खरीदे गए स्प्लिट्स के लिए होगा। इसके अलावा एक या दो सप्ताह में हम आपको रेड स्प्लिट को लेकर भी फैसला बताएंगे। इस तथ्य के कारण कि हम अभी स्टेकिंग लॉन्च कर रहे हैं, टेक्नीशियन अभी सिस्टम को न छूने के लिए कह रहे हैं जब तक सभी प्रक्रियाएं 100% डिबग न हो जाएं। रेड स्प्लिट्स में विशेष रूप से अपना इनाम न लें, जरा सा इंतजार करें ताकि कुछ अतिरिक्त न चला जाए। गोल्ड वाले भी सावधान रहें, लेकिन ग्रीन पूल से सब कुछ ले लें, क्योंकि सोमवार को और शायद रविवार को भी वहां कुछ नहीं बचेगा। चूंकि टेक्नीशियंस किसी भी चीज को न छूने के लिए कहते हैं, इसलिए प्रमोशन में कोई कमी नहीं होगी। हम इसे एक और सप्ताह के लिए बढ़ा देंगे। कारण तकनीकी है, लेकिन मुझे लगता है कि हर कोई खुश होगा। यह एक जून तक चलेगा। यह मत भूलिए कि एक जून को प्रीमियम पूल लॉन्च करने की योजना बनाई गई है। अभी आपका काम मार्केट से टोकन लेना है, जितना संभव हो सके अल्टिमा, जितना संभव हो उतना स्मार्ट। आपके पास ज्यादा से ज्यादा स्प्लिट्स होने चाहिए। प्रीमियम स्प्लिट खरीदने के लिए कीमत के ऊपर जाने की हर संभावना का उपयोग करें। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह समझना है कि अभी ऐसे तंत्र लॉन्च किए गए हैं जो स्मार्ट और अल्टिमा दोनों को मार्केट से निकाल देते हैं। जो कीमत आप अभी देख रहे हैं वह आप दोबारा कभी नहीं देखेंगे। स्टेकिंग के लॉन्च के संबंध में हम वॉलेट से मिनिमम डिपॉजिट को हटा देंगे। हम आपके स्मार्ट को स्टेकिंग के लिए उपलब्ध करा देंगे। साथ ही स्टेकिंग के लॉन्च के बाद डैशबोर्ड से स्मार्ट के लिए रॉयल स्प्लिट की खरीद 10 सेंट की निश्चित दर पर जल्द ही शुरू हो जाएगी। अभी हम एक और सप्ताह के लिए स्मार्ट पेआउट को रोकेंगे और फिर हम इन्हें खोलने के लिए तैयार होंगे। हम गलतियों की संभावना को न्यूनतम करने के लिए ऐसा करते हैं ताकि आप सभी अच्छे से सोचें कि आप स्मार्ट के साथ क्या करना चाहते हैं। ये समझना महत्वपूर्ण है कि जैसे ही आप डैशबोर्ड से स्मार्ट लेंगे, आप रॉयल स्प्लिट नहीं खरीद पाएंगे। हम कीमतों में हेरफेर नहीं करते, हम आपकी परवाह करते हैं। हम ठीक एक सप्ताह के लिए पेआउट खोलेंगे और आपके पास डैशबोर्ड से सभी स्मार्ट निकालने का अवसर होगा या रॉयल स्प्लिट खरीदने का। लेकिन मैं आपको निकालने और खरीदारी के लिए इस्तेमाल करना दोनों ही करने की सलाह देता हूं, लेकिन यह प्रक्रिया अपरिवर्तनीय है, तो अच्छी तरह से सोचें। जब रॉयल स्प्लिट्स लॉन्च होंगे तो यह बहुत महत्वपूर्ण है कि चूंकि हमने मैकेनिज्म को बदल दिया है, सभी गिफ्ट वाले रॉयल स्प्लिट्स रीसेट हो जाएंगे।
उन्हें हटा दिया जाएगा और आपको डैशबोर्ड से स्मार्ट के लिए सभी रॉयल स्प्लिट्स फिर से खरीदने होंगे, क्योंकि पुराना मैकेनिज्म बेकार निकला। दोस्तों, पूरी तेज़ी से आगे बढ़ें, प्रमोशन का उपयोग करें, पूल का उपयोग करें, हमारे सभी टूल्स का उपयोग करें, ये बहुत अच्छा होगा। दोस्तों, पूरी शक्ति के साथ आगे बढ़ें।